हेलो दोस्तों, आपको फिर से एक बार Kanha Plus यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम देखेंगे प्रथम रश्मि और ताज कविता। इसका लेखक है सुमित्रानंदन पंत। चलो पहले सुमित्रानंदन पंत जी के बारे में जान लेते हैं। सुमित्रानंदन पंत जी का जन्म 21 मई सन 1900 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के अल्मोड़ा के अंतर्गत कोसानी नामक गांव में हुआ था। उनका बाल्य नाम गुसाई दत्त था। पिताजी गंगादत्त पंत थे। उनको बचपन में ही मातृस्नेह से वंचित हो जाना पड़ा। सरस्वती उनकी माता थी। ये छायावाद के प्रमुख कवियों में थे। उनके हिंदी के उनको हिंदी के युग निर्माता कवि कहते हैं। युग के अनुरूप काव्यधारा में परिवर्तन करते रहना उनकी विशेषता है। प्रकृति का सौंदर्य चित्रण उनके काव्य की अन्यतम विशेषता है। वे रविंद्रनाथ ठाकुर और कीट्स से प्रभावित होकर अंत में महर्षि अरविंद के दार्शनिकता के कवि हो गए। उन्होंने भौतिकवाद तथा आध्यात्मिकता के समन्वय के लिए प्रयास किया। उनके अनेक रचनाएं हैं। कागज कुसुम, सिगरेट का धुआं, वीणा, ग्रंथि, पल्लव, गुंजन, जुगांतर, जुगबाणी, ग्राम्या, चिदम्बरा, सन्नधूलि, सन्न किरण, उत्तरा, लोकायतन, कलार बूढ़ा चांद, रश्मिबंध, मधुज्वाला, परी, कीड़ा, गद्यपद, पांच कहानियाँ, अतिमार शिल्पी आदि प्रधान है। उन्हें चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, कालार बूढ़ा चांद पर साहित्य अकादमी पुरस्कार, लोकायतन पर सोवियत लैंड पुरस्कार और भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण उपाधि मिला। उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में भागलपुर विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर लिट की उपाधि मिला। उनके रचनाओं को तीन भागों में विभक्त किया जा सकता है। ये है सौंदर्य युग, प्रगति युग और आध्यात्मिक युग। उनकी भाषा खड़ी बोली है। उन्होंने अपनी भाषा में तत्सम, तद्भव, अंग्रेजी और उर्दू के शब्दों का व्यवहार किया है। हिंदी जगत के सुकुमार तथा युगद्रष्टा कवि का निधन 28 दिसंबर 1977 को हुआ था। प्रस्तुत पाठ्यक्रम में प्रथम रश्मि और ताज कविता है। प्रथम रश्मि, यह कविता पंत की प्रारंभिक कविताओं में से है। प्रातःकालीन प्रकृति के कार्य व्यापार कवि को अपनी ओर आकृष्ट कर रहे हैं। सूर्योदय के समय होने वाली प्राकृतिक क्रियाएं, प्रथम किरण का पृथ्वी तल पर आगमन, पक्षियों की चहचहाट, फूलों का खिलना, भ्रमरों का मधुगुंजन, चंद्रमा का अस्ताचल की ओर गमन, मंद बाजू की सिंहरण प्राणी जगत को संदेश देती जान पड़ती है। प्रकृति का ये अनुपम वर्णन आकर्षणीय है। अगला कविता है ताज।
विश्वविख्यात ताजमहल हिंदुस्तान के मुगल बादशाह शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज महल की मृत्यु के बाद उनकी कब्र के ऊपर बनवाया था। आज भी इस प्रेम प्रतीक ऐतिहासिक स्मारक की महत्ता जो कि त्यों बनी हुई है। पंत ने ताज में सौंदर्य नहीं, अत्याचार और निष्पीड़न ही देखा है। वे कहते हैं कि क्या जीवित मानव के लिए कल्याण की अपेक्षा मृत्यु को प्राप्त हो चुके लोगों के आकर्षक स्मारक बनाने से जन कल्याण संभव है? चलो प्रथम रश्मि और ताज कविता से जुड़े कुछ प्रश्नों को देखते हैं। इसका पहला प्रश्न है, पंत जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला किस पर? लोकायतन, कला और बूढ़ा चांद, वीणा, चिदम्बरा। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चिदम्बरा। पंत जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला चिदम्बरा की रचना पर। कवि प्रथम रश्मि कविता में किसे संबोधित करते हैं? अपने आप को, विहंग बालिका को, प्रसाद जी को, बालक को। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। कवि प्रथम रश्मि कविता में विहंग बालिका को संबोधित करते हैं। वह बालिका कैसे सोई हुई थी? आंखें बिछाकर, अपने हाथ खोलकर, अपना मुंह छिपाकर, पैर फैलाकर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, वह बालिका अपना मुंह छिपाकर सोई हुई थी। द्वार पर पहरा देने वाला कौन था? नौकर, जुगनू, मालिक, चौकीदार। द्वार पर पहरा देने वाला था जुगनू। जब बालिका सुख निद्रा में सोई हुई थी उस समय क्या होता था? लौकिक कार्य, अलौकिक आनंद, अद्भुत व्यापार, पूजा कीर्तन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, उस समय अद्भुत व्यापार हो रहा था। अगला प्रश्न है, आकाश से धरती पर क्या फैल रही थी? चंद्रमा की किरणें, सूर्यालोक, आत्मा की शक्तियां, तारों का प्रभाव। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, आकाश से धरती पर चंद्रमा की किरणें फैल रही थी। मनुष्य जब सुप्तावस्था में सपना देखता है तब क्या होता है? मानसिक शक्ति का सक्रिय, शारीरिक विकलांग, शारीरिक अंग निश्चेष्ट, मानसिक अश्रु धारा वर्षण। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, शारीरिक अंग निश्चेष्ट। कौन सूर्योदय के स्वार्थ स्वागतार्थ कुक उठी है? कोकिला, मोरनी, मुर्गी, हंसिनी। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, कोकिला सूर्योदय के स्वागतार्थ कुक उठी है। कवि पंत जी को किस बात का आश्चर्य हो रहा है? प्रथम बसंत की सपना मिली, प्रथम स्पर्श कैसे अनुभव हुआ, प्रथम शक्ति की सूचना कैसे मिली, प्रथम रश्मि कैसे लिखी गई? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रथम रस शक्ति प्रथम शक्ति की सूचना कैसे मिली।
कवि की दृष्टि में रंगीन है लिखी गई अंतर्यामिनी, प्रगतिशील नारी, आंतरिक शक्ति, बाह्य विशेषता। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अंतर्यामिनी। अगला प्रश्न है, कमल के प्रकोष्ठ में कौन बंद रहता है? तालाब, भ्रमर, फूल, सूर्य। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी कमल के प्रकोष्ठ में भ्रमर बंद रहता है। कवि ने काले काले बादलों को क्या कहा है? राक्षस, कमल, देवता, प्रकाश। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कवि ने काले काले बादलों को राक्षस कहा है। किन की पलकें खुल जाती है? पशुओं की, पाठकों की, मानवों की, किसी की नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी मानवों की पलकें खुल जाती है। चंद्रमा रूपी सुंदरी की दशा क्या हुई? प्रभावपूर्ण, प्रकाशपूर्ण, अच्छी, प्रवाहीन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी प्रवाहीन। चंद्रमा रूपी सुंदरी की दशा प्रवाहीन हो जाती है। कवि ने किसे अंतर्यामिनी कहा है? पृथ्वी, रंगिनी, भ्रमर, चंद्रमा। कवि ने रंगिनी को अंतर्यामिनी कहा है। कवि किसे राक्षस कहते हैं? काले काले बादल, संसारवादी, सूर्य, चांद। कवि काले काले बादल को राक्षस कहते हैं। भ्रमर कहाँ बंद रहता है? अपने घोंसले में, पेड़ में, कमल के प्रकोष्ठ में, फल के पत्तों में। भ्रमर कमल के प्रकोष्ठ में बंद रहता है। निराकार नभ मानव सहसा में कौन अलंक कौन सा अलंकार है? उपमा, अनुप्रास, पुनरुक्ति, उत्प्रेक्षा। निराकार नभ मानव सहसा में उत्प्रेक्षा अलंकार है। भूल गए हम जीवन का संदेश अनस्वर, यह कौन सी कविता की पंक्ति है? ताज, गीत, विहंग, तपरे, प्रथम शक्ति। इसका सही आंसर ऑप्शन ए ताज। भूल गए हम जीवन का संदेश अनस्वर, यह ताज कविता की पंक्ति है। ताज कविता किससे सुनी गई है, चुनी गई है? नीरजा, अनामिका, जुगांत, परिमल। ताज कविता जुगांत से चुनी गई है। ताज कविता में कवि का कैसा स्वर मुखर है? छायावादी, प्रगतिवादी, आदर्शवादी, प्रयोगवादी। ताज कविता में कवि का प्रगतिवादी स्वर मुखर है। अनस्वर का अर्थ है स्पष्टिक, कुत्सित, मृतक, शाश्वत। अनस्वर का अर्थ है शाश्वत।
प्रगतिवादी स्वर को मुखरित करने वाले कवि हैं बिहारी, घनानंद, सुमित्रानंदन पंत, मैथिली शरण गुप्त। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रगतिवादी स्वर को मुखरित करने वाले कवि हैं सुमित्रानंदन पंत। प्रेम और सौंदर्य का प्रतीक है पाक महल, ताजमहल, संग महल, रंग महल। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रेम और सौंदर्य का प्रतीक है ताजमहल। मोहांत का तात्पर्य है लोभ करना, मोहग्रस्त, मोह से अंधा, मोह अपनाना, मोह त्याग। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, मोहांत का तात्पर्य है मोहग्रस्त, मोह से अंधा। अगला प्रश्न है, अंधकार रूपी अज्ञान कब समाप्त हो जाता है? ज्ञान चले जाने के बाद, प्रकाश फैलते ही, आलोक और अंधेरा मिलने से, प्रकाश चले जाने के बाद। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, प्रकाश फैलते ही। अगला प्रश्न है, प्रकाश रूपी ज्ञानोदय के विस्तार से क्या होता है? प्रकाश दूर होता है, कुछ नहीं होता है, निराकार साकार होता है, आकार निराकार होता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, निराकार साकार होता है। प्रकाश रूपी ज्ञानोदय के विस्तार से निराकार साकार होती है। वृक्ष के सुप्त पल्लव कब रोमांचित होकर सिंहर उठते हैं? जब वृक्ष टूट जाता है, जब सूर्य का तेज प्रखर होता है, जब पल्लव सो जाता है, जब प्रातःकालीन हवा बहती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, जब प्रातःकालीन हवा बहती है तब वृक्ष के सुप्त पल्लव रोमांचित होकर सिहर उठते हैं। क्या आने पर फूलों में स्पंदन, सुगंध और भ्रमरों का मंडराना आरंभ होता है? पेड़ पौधे, तेज हवा, प्रथम रश्मि, द्वितीय प्रहर। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्रथम रश्मि आने पर फूलों में स्पंदन, सुगंध और भ्रमरों का मंडराना आरंभ होता है। छायावाद की शैली की विशेषता है रहस्य का लोप होना, मूर्त का अमूर्त विधान, अप्राकृतिक शोभा का वर्णन, प्रकृति का मानवीकरण। छायावाद की शैली की विशेषता है प्रकृति का मानवीकरण। स्पंदन और कंपन में कौन सा अलंकार है? छेकानुप्रास, उपमा, उत्प्रेक्षा, पुनरुक्ति। स्पंदन और कंपन में छेकानुप्रास अलंकार है। कवि क्या देखकर आश्चर्यचकित होते हैं? मानव का त्याग, मानव की उदासीनता जीवन के प्रति, मानव की आत्मीयता, मानव की सक्रियता। कवि मानव की उदासीनता जीवन के प्रति देखकर आश्चर्यचकित होते हैं।
कवि ने किसे देखकर मृत्यु का अपार्थिव पूजन कहा है? ताज की पीड़ा, ताजमहल की शैली, ताजमहल का सौंदर्य, प्रेम साधना। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, ताजमहल का सौंदर्य देखकर कवि मृत्यु का अपार्थिव पूजन कहा है। अगला प्रश्न है, कवि किस लिए अधिक व्यथित है? ताजमहल के पूजन न करने पर, निर्जीव और सजीव की समानता, सजीव की पूजा से जीवित व्यक्ति के लिए रोटी कपड़ा मकान नहीं पर निर्जीव सबकी चिंता है। कवि जीवित व्यक्ति के लिए रोटी कपड़ा मकान नहीं पर निर्जीव सबकी चिंता देखकर अधिक व्यथित है। श्रृंगार और मरण का शोभन कहाँ देखने को मिलता है? ताजमहल, श्रृंगार भवन, मंदिर, स्वर्गद्वार। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, श्रृंगार और मरण का शोभन ताजमहल पर देखने को मिलता है। हमें मरण को स्वीकार करना होगा, यह किसका अंतिम परिणाम है? मृत्यु, चुनाव, प्रेम साधना, पूजार्चन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, हमें मरण को स्वीकार करना होगा, यह किसका अंतिम परिणाम है? नहीं, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यह मृत्यु का अंतिम परिणाम है। ताजमहल प्रतीक है किसका? प्रेम और घृणा का, आगे वाले घर वालों का, हिंसा और ईर्ष्या का, बीते युग की धर्म रूढ़ियाँ का। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, ताजमहल प्रतीक है बीते युग की धर्म रूढ़ियों का। जीवितों का सहारा कौन है? कवि, राक्षस, ईश्वर, कोई नहीं। जीवितों का सहारा है ईश्वर। मृतों का सहारा है जातक, पथिक, जीवन, मृतक। मृतकों का सहारा है मृतक। प्रथम रश्मि कविता के लेखक कौन है? सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, निराला। प्रथम रश्मि कविता के लेखक है सुमित्रानंदन पंत। यह कविता कब लिखी गई? 1910, 1912, 1915, 1919। यह कविता 1919 ईस्वी में लिखी गई। यह किस काव्य संग्रह से संकलित है? वीणा, आंसू, झरना, प्रथम रश्मि। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यह वीणा काव्य संग्रह से संकलित है। अगला प्रश्न है, पंत जी का जन्म कब हुआ? 1900 ईस्वी, 1901 ईस्वी, 1902 ईस्वी, 1903 ईस्वी। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, 1900 ईस्वी में पंत जी का जन्म हुआ। इनका जन्म स्थान था कौशाम्बी, कौसानी, इलाहाबाद, लखनऊ। इनका जन्म स्थान था कौसानी।
इनके पिता का नाम था गंगा प्रसाद पंत, गंगा सहाय पंत, गंगादत्त पंत, गंगा पंत। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, इनके पिता का नाम था गंगादत्त पंत। इनका बचपन का नाम था राहुल दत्त, नरेश दत्त, गोसाई दत्त, रमेश दत्त। इनका बचपन का नाम था गोसाई दत्त। इनका प्रथम काव्य संग्रह है वीणा, पल्लव, गिरजे का घंटा सभी। इनका प्रथम काव्य संग्रह है गिरजे का घंटा। इनका प्रथम काव्य संग्रह प्रकाशित हुआ 1910 ईस्वी में, 1912 ईस्वी में, 1915 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 1916 ईस्वी में इनका प्रथम काव्य संग्रह प्रकाशित हुआ। संवेदनशील इंद्रिय बोध का कवि किससे कहा जाता है? महादेवी वर्मा को, प्रसाद को, पंत को, निराला को। इसका सही आंसर ऑप्शन सी, पंत को कहा जाता है। पंत जी मूलतः किस दर्शन से प्रभावित थे? सांख्य दर्शन, पाश्चात्य दर्शन, अरविंद दर्शन, योग दर्शन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, पंत जी मूलतः अरविंद दर्शन से प्रभावित थे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किससे छायावादी, किस छायावादी कवि को अधिक महत्व दिया? महादेवी वर्मा को, प्रसाद को, पंत को, निराला को। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, पंत को। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने पंत कवि को अधिक महत्व दिया। सुमित्रानंदन पंत प्रकृति के किस तरह के कवि कहे जाते हैं? सुकुमार, सुंदर, श्रेष्ठ, प्रिय। सुमित्रानंदन पंत प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं। अगला प्रश्न है, पंत जी ने अपने जीवन के किस काल को नव मानवता का सपना काल कहा है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, पंत जी ने अपने जीवन के 1945 से लेकर 1959 तक के काल को नव मानवता का सपना काल कहा है। पंत जी की प्रथम छायावादी रचना है गुंजन, उच्छ्वास, लोकायतन, वीणा। पंत जी का प्रथम छायावादी रचना है उच्छ्वास। इनकी अंतिम छायावादी रचना क्या है? छाया, अंतिम छायावादी रचना है गुंजन, उच्छ्वास, लोकायतन, वीणा। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, गुंजन। इनकी अंतिम छायावादी रचना है गुंजन।
लोकायतन महाकाव्य किसके जीवन पर लिखा गया है? नेहरू के, पटेल के, महात्मा गांधी की, इंदिरा गांधी की। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, महात्मा गांधी के। लोकायतन महाकाव्य महात्मा गांधी के जीवन पर लिखा गया है। अगला प्रश्न है, कला और बूढ़ा चांद पर कौन सा सम्मान मिला? भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, अकादमी पुरस्कार, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार, कोई नहीं। कला और बूढ़ा चांद के लिए पंत जी को अकादमी पुरस्कार मिला। अगला प्रश्न है, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला किस पर? चिदम्बरा, उच्छ्वास, लोकायतन, गुंजन। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार लोकायतन की रचना पर मिला। इनके किस रचना की भूमिका को छायावाद का घोषणा पत्र कहा जाता है? पल्लव, वीणा, चिदम्बरा, गुंजन। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, इनके पल्लव रचना की भूमिका को छायावाद का घोषणा पत्र कहा जाता है। पंत जी ने किसको कल्पना का बिछल बाल कहा है? पल्लव को, वीणा को, चिदम्बरा को, गुंजन को। पंत जी ने पल्लव को कल्पना का बिछल बाल कहा है। पंत और बच्चन की सम्मिलित रचनाओं का संग्रह है पल्लव, खादी के फूल, चिदम्बरा, गुंजन। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, खादी के फूल पंत और बच्चन की सम्मिलित रचना है। छायावाद के किस कवि को शब्द शिल्पी कहा गया है? निराला, पंत, प्रसाद, महादेवी वर्मा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, पंत को शब्द शिल्पी कहा गया है। सुमित्रानंदन पंत का संबंध किस पत्रिका से है? इंदु, मतवाला, रूपाप, चांद। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, रूपाप। मार्क्सवादी दर्शन से प्रभावित रचना है बीना और गुंजन, जुगवाणी और ग्राम्य, पल्लव और गुंजन, ग्रंथि और पल्लव। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, मार्क्सवादी दर्शन से प्रभावित रचना है जुगवाणी और ग्राम्य। किस कवि के काव्य का क्रमिक विकास छायावाद, प्रगतिवाद एवं नवमानवतावाद के रूप में हुआ है? सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, निराला। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, सुमित्रानंदन पंत। हिंदी में नवचेतनावाद का प्रवर्तक कौन है? सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, निराला। हिंदी में नवचेतनावाद का प्रवर्तक है सुमित्रानंदन पंत। ताज कविता के कवि कौन है? सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, सुमित्रानंदन पंत। ताज कविता के कवि हैं सुमित्रानंदन पंत।
ताज कविता पंत जी के किस काव्य में संकलित है? जुगांत, वीणा, गुंजन, लोकायतन। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जुगांत। ताज कविता पंत जी के जुगांत काव्य संग्रह में संकलित है। इसकी रचना कब की गई है? 1930, 1931, 1932, 1935। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी 1935 ईस्वी में ताज कविता की रचना की गई है।